नमस्कार दोस्तो अनीताज को खाउस में आपका स्वागत है आज मैं खिचडी की रेशिपी लेकर आई हूँ वो भी बिल्कुल नए तरीके से खिचडी तो आपने बहुत बार बनाई होगी लेकिन मेरे तरीके से एक बार जरूर ट्राई कीजेगा बहुत टेश्टी लगेग चलिए बनाना शुरू करते हैं खिचडी बनाने के लिए यह मैंने आधा कप चावल लिया है एक चौथाई कप मूंग की दाल है छिलके वाली मूंग की दाल है चावल आप कोई भी ले सकते हैं जो आपके पास हो अब इसको बड़े वाउल में डाल लेंगे अब इसको दो तीन मार अच्छे पानी से धूल लेते हैं यह दाल चावल को मैंने तीन से चार बार अच्छे पानी से धूल लिया है अब इसको कूकर में डालते हैं अब यह दाल चावल को इसकूकर में डालेंगे हुल देए अब इसमें पानी डाल देते हैं दीन डालेंगां कि फीटी थोड़ी पतली रहती हो अच्छी लगते शाहित K ऑटीक अब इसमें दाल लेते हैं थ्टॉड़ी से अब यादा है इसको डाल देते हैं नमक डाल देनादे शो कर थे सकते हैं तो फटॉण से अब इसमें कुकर के ढम धकन लगा देते हैं के छलते हैं केजस की तरफ कि अब कुकर गएस पर रख देते हैं गैस को आल कर लेंगे को मीडियम फ्लांच में करके इसमें एक सीटी लगाते हैं किसमें सीटी आती था उप बारिक मेर्च गशार अपने कर्यां कर सकते हैं ये लैसुन की खळी दढिए आपकुछ मसाले लेते हैं मेरे जोटा सा ये 190 अब हमने डाल लेगे एक इस्पून धनिया, खड़ी धनिया, अधा इस्पून जीरा, एक इस्पून सौंट, अब मसाले में इतना ही सामगरी डालना है, अब इसको दरदरा पीसेंगे, पाउडर नहीं बनाएंगे इसको, मैं इस मसाले को एक कुटनी में डालके थोड़ा-थोड़ा कूट आप चाहें तो सिल्बट्टे में कर लिजे, या फिर मिक्सी में कर लिजे, लेकिन दरदरा होना चाहिए, यह मसाला कुट गया है, इसको इसी बाउल में डाल लेते हैं, यह देखें, इसको इस तरह कर रखना है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, यह एकदम आप चाहें तो लाल मिर्ज पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालूँगी, अगर आप खाते हो, तो आप डाल लीजे, अब चलते हैं, गयस की तरब, अब कुकर में एक सीटी आ गई है, अब इसको साइट कर लेते हैं, अब खिचड़ी के लिए एक तड़का त दो टेबल स्पून सर्सों का तेल, अब गरम हो जाए, थोड़ा सा, अब तेल गरम हो गया है, अब इसमें डालेंगे, एक चोथाइं स्पून जीरा, दो तीन पिंच हींग, यह जो प्याज काटके रखे थी, इसको भी डाल देते हैं, अब इसमें डाल देंगे, लैक्टू हरी मिर्च, अब यह थोड़ी की बाद में डालें, अब इसमें डाल देते हैं, अब इसमें डाल देते हैं, यह कद्दू कस करके रखा था, इसको भी 2-3 सिकंड भूल लेते हैं, अब इसमें डाल देंगे टमाटर, अब इसमें डाल देते हैं, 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 माटर यह रखा थामाई, अब इसमें डाल देंगे थोड़ा से नमक नमक पहले से खीचड़ी में पड़ा है तो बहुत थोड़ा से डालना है कि सब्जी सौक्ट हो जाए जो मसाले मैंने पूट के रखे थे इंको मुझाल देंगे अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी एक चोथा इस स्फून से हम क्योंकि हल्दी पहले से कीचड़ी की में पढ़ी है तो बस तोड़ी सी डालने है अब सारी साम गरी leak अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जब प्लेम में कर लेंगे अब इसको ढग देंगे 5 मिनट के लिए अभी थोड़ा सा पक जाए सारी सब्जी आं उसके बाद देखते हैं अब पांच मिनट हो गया है इसको देख लेते हैं पांच मिनट के बीच में आपको एक दो बार वीचे चला देना है नहीं तो मीचे मसाला लग जाएगा अब देखिए सारी सब्गी अच्छे पक गई है आलू को दबा के देख लिए यह देखिए अब इसमें खिचड़ी को डाल देंगे अब इसको बना के रखे थी ना इसको इसी में डाल देते हैं अब इसको अच्छे से मीक्स कर लेना है अगा इसको लो फ्लेम में ही रखना है अब एक खिचड़ी अच्छे से मीक्स हो गई है तेकिन इसको लगातार पांच मिनट तक चलाते रहेंगे इसी तरह अगा इसको लो फ्लेम में ही रखेंगे यह खिचडी खाने में बहुत टेस्टी लगती है जो मैंने इसमें कूट के मसाला डाला है उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है आप लोग जरूर बनाईएगा मकर्संक्रांती में आपको बहुत पसंद आएगी अब पांच मिनट हो गया है गैस को आफ कर देते हैं यह दे देखें कितनी अच्छी खिचडी तेयार हुई है एकदम देख कि मुझ में पानी आ गया खाने कमन करने लगा अब चल्ले सार्व करने के बाद इसमें थोड़ा सदेशी घीटा दीजी तो खिचडी में और चार चांद लग जाते हैं बहुत टेस्ट आता है खाने में अब थोड़ी से उपर से धनियक पत्ती गार्निश कर लेते हैं यह मकर संक्रांती के लिए खिचडी बन के तयार है आप लोग भी बनाईएगा बहुत टेस्टी लगेगी मेरा एक खिचडी बनाने का तरीका पसंद आये तो मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा चै बात मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ